नमस्कार, मेरा नाम है शालिनी, आप मुझे देख रहे हैं टारगेट विद alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज हम आपसे बात करेंगे तांडव webseries के विवादों में कारणों, विवादों में घिरे होने के कारणों पर। क्या वो बात है जिसकी वजह से तांडव webseries जो है वो विवादों में आ गई है, और ऐसी उन सभी फिल्मों के बारे में जिनकी वजह जो फिल्में हिंदू धर्म रीति रिवाजों पर, हिंदू धर्म के रीति रिवाजों पर जो है सरकैज़म क्रिएट करती हैं या कुछ ऐसे कंटेंट प्रेजेंट करती हैं जिनकी वजह से वो विवादों में आती हैं और विवादों में घिरे होने के कारण उनको क्या फ़ायदा पहुंचता है और क्या कारण है कि bollywood फिल्म में बार-बार ऐसे पैतरे इस्तेमाल करता है, उसका सोसाइटी पर क्या इम्पैक्ट होगा। साथ ही साथ हम आपसे ये भी बात करेंगे इसके आगे कि वो कौन सी IPC की धाराएं हैं जिनके तहत आप जो है अगर आपकी धार्मिक भावनाओं को कोई ठेस पहुंचाता है तो आप कहाँ कोर्ट में जाकर APPEAL कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो तांडव webseries है वो रिलीज़ हुई है Amazonprime के OTT platform पर। OTT प्लेटफॉर्म, OTT जो स्टैंड करता है वो ओवर द टॉप, मतलब OTT का जो फुल फॉर्म है वो ओवर द टॉप है। सभी नेटफ्लिक्स है, एमएक्स प्लेयर है, ये सभी OTT platform की तरह काम करते हैं। OTT प्लेटफॉर्म अभी किसी सेंसरशिप के अंतर्गत नहीं आता है, मतलब कोई भी सेंसरशिप OTT प्लेटफॉर्म को रेगुलेट नहीं करता है। जबकि जो बाकी मीडिया हाउसेस हैं जैसे प्रिंट हो, टेलीविज़न हो, रेडियो, रेडियो हो, इन सब की एक रेगुलेटिव अथॉरिटी है जो कि इनके कंटेंट को पास करती है, या कोई ऐसे, ऐसी आउट ऑफ द बॉक्स बात होती है जो सोसाइटी की पीस एंड हार्मोनी को दिक्कत पहुंचाती है तो वो उस पर एक्शन लेते हैं या उनको रेगुलेट करते हैं, रोकते हैं। अब बात करते हैं तांडव webseries जो है वो जो डायरेक्ट की है वो aliabbaszafar ने डायरेक्ट की है और उसको प्रोड्यूस किया है saifalikhan ने। साथ ही साथ इसमें जो एक्टिंग की है वो भी saifalikhan, tigmanshudhuliya, zeeshanayub और sunilgrover, ये सभी बड़े एक्टर्स जो हैं वो उन्होंने इस webseries में काम किया हुआ है। हालांकि इस मूवी में विवादों के रहने के अलावा जो रिव्यू आ रहे हैं, क्रिटिक्स के जो रिव्यू आ रहे हैं वो अच्छे नहीं आ रहे हैं। पूरी तरीके से webseries जो है वो पॉलिटिकल ड्रामा है। ये जो webseries है उसके जो स्टोरी का ग्रिप है वो ये है कि एक बंदा है इसमें जो कि प्रधानमंत्री बनना चाहता है। इसका रोल प्ले किया है saifalikhan ने। प्रधानमंत्री बनना चाहता है लेकिन कुछ ऐसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है कि वो प्रधानमंत्री नहीं बन पाता है। फिर वो किंग मेकर की भूमिका निभाना चाहता है और फिर चाहता है कि वो किसी और को प्रधानमंत्री बनाए और इसके लिए वो चूज करता है zeeshanayub को। ऐसा कहा जा रहा है कि zeeshanayub और sunilgrover ने थोड़ी अच्छी एक्टिंग की है, आप उनको देख सकते हैं। आगे हम बात कर रहे हैं उस सीन की जिसकी वजह से ये जो फिल्म है वो विवादों में घिर गई है। पर्टिकुलर ये सीन है जो एक वीएनयू वीएनयू यूनिवर्सिटी है जिसका मंच है, जहाँ पे zeeshanayub जो कि शिव, लॉर्ड शिवा के गेटअप में है और वो बात करते हुए नजर आते हैं कि आज़ादी के बारे में बात करते होते हैं, तभी एक नरेटर तभी एक नरेटर अंदर आता है जो मंच पर आता है, जो बात करता है लॉर्ड शिवा से, कहता है भैया आजकल जो है सोशल मीडिया पे राम बहुत पॉपुलर हो रहे हैं। तो zeeshanayub जो कि लॉर्ड शिवा के किरदार में है, त्रिशूल और डमरू डमरू पकड़े हुए हैं, वो बोलते हैं कि व्हाट द एफ बीप, मतलब वो गाली का इस्तेमाल करते हैं। फिर आगे कहते हैं फिर क्या करूं, क्या डीपी बदल दूं, मतलब डिस्प्ले पिक्चर बदल दूं। तो ये जो पर्टिकुलर सीन है और ये डायलॉग्स हैं जिनकी वजह से तांडव webseries विवादों का कारण बनी है। इसके अलावा जो इंडिया की अथॉरिटी है लाइक पुलिस डिपार्टमेंट, उनको भी पूरी तरीके से भ्रष्ट दिखाने की कोशिश की गई है, जिसके कारण ये जो webseries है वो विवादों में आ गई है। आगे हम आपसे webseries के बारे में बात करते हैं। zeeshanayub जो है आप देख सकते हैं, अगर आप पहचानते नहीं हैं zeeshanayub को। फिर आगे विवादों में आजकल हैशटैग बैन तांडव मुहिम चलाई जा रही है ट्विटर पे, क्योंकि काफ़ी सारी धार्मिक मान्यताओं को, हिंदू धर्म की मान्यताओं को खास करके इस फिल्म ने आहत किया है, जिसके लिए bhartiyejamtaparty के जो हैं मनोज कोटक जी हैं, एमपी हैं, उन्होंने अपनी informationbrodcastimgministry को लेटर लिखा है prakash javedkar जी को कि इस फिल्म में, इस webseries में जिस जिन पर्टिकुलर सीन्स में हमें दिक्कत हो रही है उनको या तो हटाया जाए या तो फिर इस webseries पर बैन लगाया जाए। आगे राम कथन जो एमपी के एमएलए हैं, जो महा सॉरी महाराष्ट्र के एमएलए हैं, उन्होंने भी बोला, उन्होंने तो सीधा बोल दिया भैया कि अगर आपने इस पे बैन नहीं लगाया तो हम अमेजन के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन पर भी बैन लगाना शुरू कर देंगे और इस ऐप को ही डिलीट कर देंगे, सारा मामला खत्म। और Kangana Ranaut, you can not forget taking her name, क्योंकि ये जो है uh, हर जगह अपने जो राय है वो बेबाकी से देती हैं, देनी भी चाहिए, आप भी दीजिए, अच्छी बात है। और इन्होंने कपिल मिश्रा को टैग करते हुए लिखा है कि aliabbaszafar कभी अपने मजहब पर मूवी बनाकर माफी मांगी, सारी व्यक्ति की आज़ादी हमारे ही धर्म के साथ क्यों, कभी अपने एकमात्र इष्ट देव का भद्दा मजाक उड़ाकर भी शर्मिंदा होइए, तो आपके अपराधों का हिसाब भारत का कानून करेगा। तो बात कहीं ना कहीं जो है वो कहीं ना कहीं एक पर्सनल व्यू सब सबके होते हैं, तो मैं बोलना चाहूँगी कहीं ना कहीं बात सही है कि हर बार हिंदू धर्म ही क्यों, इस बात पे ये बात क्योंकि दशकों से ऐसी फिल्में बनती आ रही हैं कि आप जो फ्लेक्सिबिलिटी ले रहे हैं, ओवर फ्लेक्सिबिलिटी ले रहे हैं, वो आप हिंदू रिलीजन के साथ ही ले रहे हैं। बाकी जगह आपको उतनी हिम्मत आप दिखाते हुए नहीं नजर आते। अगर आप आएंगे तो मे बी फिर एक्सेप्ट कर लें, क्योंकि क्या है कि अगर आर्टिकल 19 एक के तहत जाएंगे तो क्या व्यक्ति की आज़ादी है, बट उस पर एक रिस्ट्रिक्शन है SUPREME COURT का कि अगर आप किसी को ठेस नहीं पहुंचा सकते, अगर आप ठेस पहुंचाते हैं फिर राज्य उस पर जो है वो प्रतिबंध लगा सकता है। तो इस बारे में भी सोचिए, चीज़ें पूरी सुनिए, आधे से मतलब बदल जाते हैं, अधूरी जानकारी दिक्कत दे होती है। तो जब आप वाटर मूवी जो है ये बनी है, इसने भी क्या किया था, वाटर मूवी जो है उसका आप मतलब बहुत कम हिंदू मैथोलॉजी को फॉलो करने वाले लोग भी बहुत कम लोग विरोध करेंगे, क्योंकि ये चाइल्ड मैरिज और विडो ट्रीटमेंट पर आधारित है। किस तरह तरीके से हमारे समाज में एक विडो को ट्रीट किया जाता है, ये स्टोरी उसी के इर्द गिर्द घूमती है। तो ये फिर भी वाटर विवादों में रही थी। पद्मावत जो है वो हिस्ट्री में छेड़छाड़ करने की वजह से विवादों में आई हुई थी। इसके बावजूद धर्म संकट में जो है ये फिल्म भी काफ़ी ज़्यादा विवादों में रही थी। इस कदर विवादों में आई थी कि ये फिल्म के रिलीज के पहले जो है जो होते हैं हिंदू धर्म के को मानने वाले जो होते धर्म गुरु होते हैं उनको, और मुसलमान के जो भी कहते हैं धर्म गुरुओं को, उनको बैठा के ये फिल्म दिखाई गई थी और फिर रिलीज हुई थी। इस फिल्म में ऐसा होता है, विवाद में होने का कारण ऐसा है कि एक धर्मपाल नाम का एक व्यक्ति है जो कि पूरी तरीके से मुस्लिम रीति रिवाजों से नफरत तरीके का करता है, नफरत करता है, इन शॉर्ट क्लियरली कह लें तो। और फिर एक पॉइंट पर उसे पता चलता है कि बायोलॉजिकल चाइल्ड जो है, उसके बायोलॉजिकल पेरेंट जो है वो मुस्लिम ही है, है मतलब उनके माता पिता मुस्लिम है, एक हिंदू फैमिली ने उनको गोद लिया हुआ है। तो इस कारण ये विवादों में रही थी। पीके जो है हम सभी जानते हैं, क्योंकि हमारे समय की फिल्में हैं जिनको जैसे सर काफ़ी हिट फिल्म है तो मैक्सिमम लोगों ने देखी है, तो ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करूँगी, लेकिन इन्होंने भी हिंदू रीति रिवाजों को सरकास्टिक वे में प्रेजेंट किया था, जिसकी वजह से काफ़ी विवादों में रही थी और फिल्म को काफ़ी फ़ायदा भी हुआ था। ओ एम जी के बारे में बात करेंगे, इसमें परेश रावल और अक्षय कुमार ने एक्टिंग की थी और इन्होंने भी हिंदू रीति रिवाजों के ही जो सब्जेक्ट हैं उनको उठाए थी, उन पर सवाल या निशान लगाए थे। फिर अगर ये सारी जो फिल्में आपने देखी जिन पे इतने सारे मतलब विवाद हुए, अब इनका एक सोशल परसेप्शन है, दो चीज़ें हैं, bollywood ऐसा कर क्यों रहा है, एक थॉट बनते हैं, इनका सोसाइटी पे क्या इम्पैक्ट है। bollywood का तो सीधा फायदा आ रहा है क्योंकि फिल्में एक चीप पब्लिसिटी की तरीके से इस विवादों को, इन विवादों को इस्तेमाल कर रही है। क्या होता है, कोई फिल्म देखने आप क्यों जाते हैं, आप टीजर देखते हैं, ट्रेलर देखते हैं, आपको पसंद आती है, आप फिल्में देखने जाते हैं, अदरवाइज आप नहीं जाते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि आपको पसंद आता है टीजर एंड ट्रेलर, फिर भी नहीं दे, देखने जाते। लेकिन अगर फिल्म विवाद में आ गई, अब आपके दिमाग में वो चीज़ हिट करने लगेगी कि आखिर ऐसा क्या हो गया जिसकी वजह से हमको फिल्म देखना चाहिए। मतलब आप खुद मजबूर हो जाते हो फिल्म देखने के लिए कि ऐसा क्या बवाल हो गया है भाई। तो ये एक चीप पब्लिसिटी स्टंट की तरीके से इसको इस्तेमाल कर रहे हैं कि हम ऐसा बनाएंगे, बाद में माफ़ी मांगेंगे और इसका सीधा फायदा bollywood के फिल्मों को जा रहा है। अगर आप डीप में जाना चाहते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, तो जिम्स ऑफ bollywood एक ट्विटर हैंडल है, आप उस पर जाइए, आपको पूरी प्रेजेंटेशन के साथ मिलेगा कि आखिर ये जो गंदा गेम bollywood खेल रहा है ऐसी फिल्मों को बनाकर, वो क्यों खेल रहा है, उसके पीछे उनका क्या बेनिफिट है। इसके अलावा जो है, जो सोशल इम्पैक्ट आ रहा है इनके ऊपर, वो क्या आ रहा है इन सब चीज़ों को। क्या होता है, हर धर्म हर धर्म की एक अच्छी और बुरी बातें होती हैं। जैसे अगर हम हिंदू धर्म की बात करें तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनके, जिन चीज़ों को हम मानते हैं, बहुत बारी ऐसा होता है कि हम वजह नहीं जानते हैं। जैसे हमारे बहुत पहले से कहा जाता है कि पीपल के पेड़, पेड़ में जल चढ़ाइए, तुलसी के पेड़ में जल चढ़ाइए, नीम के पेड़ में जल चढ़ाइए। उसके कारण हमें पता नहीं थे, लेकिन आज पता है कि उनकी मेडिसिनल वैल्यू इतनी हाई है, आप आस्था के साथ जुड़ जाएंगे तो उन पेड़ों को लगाएंगे और फिर वो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट फ़ायदा उठाएंगे, आपको फ़ायदा पहुंचाएंगे। तो मतलब धर्म पे सवालिया निशान लगाने से मुझे लगता है कि एक पीस एंड हार्मोनी बिगड़ती है। आप सभी को ये पता चलता होगा कि इस, इन सब चीज़ों से विवाद होते हैं, बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा हाइपर हो जाते हैं, फिर किसी को मार डालते हैं, किसी को मार देते हैं, जो कि ये पूरी तरीके से सोसाइटी के लिए अच्छा नहीं होता है। तो आप ऐसे कुछ सेंसिटिव मुद्दे हैं जिनको टच ना करें। अगर आप साउथ फिल्में देखते हैं, कन्नड़ फिल्में देखते हैं, मलयालम फिल्में देखते हैं, तो आप देखेंगे कि उनके मुद्दे जो होते हैं फ्रेश होते हैं, एकदम फ्रेश होते हैं। उनमें कभी भी कल्चर को शादी होते हुए पूरी मान्यता के साथ दिखाया जाता है, मतलब कल्चर के साथ वो बिल्कुल कोई छेड़छाड़ करना पसंद नहीं करते, अपने मुद्दों को क्रिएटिव तरीके से प्रेजेंट करते हैं। तो मुझे लगता है कि bollywood को कॉपी करने से बेहतर होगा कंटेंट भी आप सीख के आइए, तो कम से कम इन चीज़ों से आप एक चीप पब्लिसिटी स्टंट से बच जाएंगे। हाँ, अगर आप पॉलिटिकल ड्रामा देखने के शौकीन हैं, क्योंकि तांडव भी पॉलिटिकल ड्रामा है, तो तांडव देखने से बेहतर होगा आप हाउस ऑफ कार्ड्स, जो कि अमेरिकन webseries है, I will recommend, आप ज़रूर देखिए। इसके अलावा पाताल लोक अगर आप देखना चाहते हैं, वो भी आपके लिए बहुत हिट है, सभी ने देखा होगा, अगर किसी से छूट गई है तो प्लीज़ वॉच पाताल लोक। फिर इसके बाद हम बात करेंगे उन्नीस एक अभिव्यक्ति की आज़ादी जो है, इसी के तहत जो है बाकी हम सब अपनी बात जो है किसी भी प्लेटफॉर्म पर रखते हैं, इसकी आज़ादी है हमें। लेकिन अगर हम गाइडलाइन को तोड़ते हैं, जैसे किसी को किसी को ठेस पहुंचाते हैं तो उसके तहत राज्य जो है उचित प्रतिबंध लगा सकता है, जिसकी बात बार बार की जा रही है OTT प्लेटफॉर्म के लिए। दूसरी जो है, अगर आपकी धार्मिक मान्यताओं को कोई ठेस पहुंचाता है तो आप IPC की धारा दो सौ पंचानवे, दो सौ पंचानवे ए के तहत जो है आप SUPREME COURT और HIGHCOURT दोनों में पीआईएल दाखिल कर सकते हैं। आगे हम बात करेंगे आर्टिकल 25 की यहाँ पर, इसलिए क्योंकि आर्टिकल 25 के तहत आपको पूरी स्वतंत्रता है अपने इच्छा के अनुसार अपने धर्म को मानने की। तो आप मानिए धर्म को अपनी इच्छा के अनुसार, ऐसा अपने देश में नियम है, आप बोल सकते हैं, बस किसी को ठेस मत पहुंचाइए। लेकिन इन दोनों के बात, इन दोनों बातों का अगर कोई गलत फायदा उठाता है तो उसके लिए है IPC की धारा दो सौ पंचानवे, दो सौ पंचानवे ए। ये सारी बातें रही जो tandav webseries से रिलेटेड है। I hope कि मैंने पूरी बातें कवर की होंगी, अगर कुछ रह गई होंगी तो माफ़ कीजिएगा। और आगे आप किसी भी मुद्दे पर, कोई साइंटिफिक टॉपिक है, कोई पॉलिटिकल टॉपिक है, कोई भी टॉपिक जिसके बारे में आपको पूरी जानकारी चाहिए तो हम आपको पूरी जानकारी देने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। And thank you for watching.